Hello friends, foundation of R software के कोर्स में आप सभी का फिर से एक बार बहुत स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम आर सॉफ्टवेयर से हम कैसे सहायता लें, कोई हमारे डिफरेंट सिंटैक्स हैं, कमांड्स हैं, उनके बारे में हम उनके उदाहरण कैसे देखें, उनका हम Demonstration कैसे देखें, इन सब टॉपिक्स के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। और इन सब टॉपिक्स के बारे में बात करने के पीछे जो मेरा मन है वो ये है कि जिस तरीके से हम कभी अपनी क्लास में किसी नए टॉपिक को सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले हम उस टॉपिक को समझने के लिए, सीखने के लिए एक उपयुक्त बुक होती, किताब होती है, उसको ढूँढने की कोशिश करते हैं। फिर उस किताब में से उस टॉपिक को किस चैप्टर में है वहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं, उसको पढ़ते हैं, समझते हैं। और उसके बाद हमारी अपेक्षाएं ये होती हैं कि अगर मुझे कोई एक सॉल्व एग्जाम्पल मिल जाए या कोई मुझको उसको ब्लैक बोर्ड में एक डिमॉन्स्ट्रेट करके बता सके कि इसको मुझे कैसे करना है। तो अगर मेरे को कुछ सॉल्व एग्जाम्पल्स मिल जाते हैं और कोई मेरे को अगर उनका Demonstration दे सकता है तो मुझको वो टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है। तो उसी तरीके से आर सॉफ्टवेयर के अंदर भी है। अब आर सॉफ्टवेयर के अंदर मुझको भिन्न भिन्न तरीके के कार्य करने हैं। अब वो कार्य कैसे करे जाए, उनके क्या सिंटैक्स होंगे, उनके क्या कमांड्स होंगे, वो किस फंक्शन के द्वारा किए जाएंगे, ये हमको कौन बताएगा। तो इन सभी चीज़ों को बताने के लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है हमारा इंटरनल और दूसरा है एक्सटर्नल। एक आंतरिक और एक बाहर से। इंटरनल या आंतरिक का मतलब ये है, आर सॉफ्टवेयर के अंदर हमारे पास इन फंक्शंस को, इन कमांड्स को समझाने के लिए कुछ Examples, कुछ Demonstration बिल्ट इन कर दिए गए हैं, अंदर ही उनके अंदर निहित कर दिए गए हैं। तो मुझे उनको निकाल करके देखना पड़ेगा कि कैसे वो काम कर रहे हैं। दूसरा जो हमारे एक्सटर्नल सोर्सेज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप उदाहरण के लिए कोई भी हमारे जो सर्च इंजन होते हैं, गूगल है, आप वहाँ पे चले जाइए, या बिंग है, या एम एस एन है, बहुत सारे हैं, जो आपकी इच्छा आप उसमें चले जाइए और वहाँ पे आपको जिस कमांड के बारे में, जिस फंक्शन के बारे में, जिस सिंटैक्स के बारे में आपको नॉलेज लेनी है, आप उसको वहाँ पे टाइप कर दीजिए। बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो इस तरह का ट्यूटोरियल फ्री में दे रही हैं, या बहुत सारे फोरम्स बने हुए हैं जहाँ पर लोग अपने प्रश्नों को रखते हैं और कोई उनके जवाब दे देता है। तो ये हमारे कुछ एक्सटर्नल सोर्सेज हैं। तो आज हम इस लेक्चर में जो हमारे इंटरनल रिसोर्सेज हैं, हम उनकी बात करने की कोशिश करेंगे। तो हम एक एक करके हम उनके बारे में समझेंगे कि हमको भिन्न भिन्न कंडीशंस में भिन्न भिन्न जगह पर हमको जिस तरह की हमारी आवश्यकता है उसके अनुसार हमको सहायता कैसे मिल सकती है, इनको हम समझने की कोशिश करते हैं। उसके पहले देखते हैं कि आर को आप स्टार्ट कैसे करोगे और जब आप आर को स्टार्ट करोगे तो आपको कैसा दिखाई देगा। तो चलिए हम इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। ओके, अब जब आपने आर सॉफ्टवेयर को अगर अपने कंप्यूटर पे इस पर इंस्टॉल कर लिया है तो आपको यहाँ पे इस तरह का एक आइकॉन दिखाई देगा, उसमें लिखा होगा आर करके, ऐसे करके, और एक गोला बना होगा। आप इस आर आइकॉन के ऊपर क्लिक करिए, सिंगल क्लिक या डबल क्लिक, जैसी भी आपकी आवश्यकता हो। और जब इसको आप खोलोगे तो आपको एक ऐसा स्क्रीन दिखाई देगा। ये जो स्क्रीन है इसको हम कहते हैं R G U I. G U I का मतलब होता है ग्राफिक यूज़र इंटरफेस विंडो। तो ये हमारी आर की जी you I window है ये, और इसके अंदर आप देखेंगे कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है और इसके अंदर एक ये इस तरह की एक और स्क्रीन बन के आती है जहाँ पर लिखा हुआ है आर कंसोल। ये जो स्क्रीन है इसको हम बोलते हैं आर कंसोल, और इसमें आप देखेंगे इसमें आर के बारे में भिन्न भिन्न तरह की इंफॉर्मेशन दी गई है कि आर का वर्जन है 4.1.2, इसका नाम है बर्ड हिप्पी, इसका कॉपीराइट के बारे में, प्लेटफॉर्म के बारे में, और कुछ अलग तरह की इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी है जो आप इसको पढ़ सकते हैं। उसके बाद में आप देखेंगे यहाँ पे एक ग्रेटर देन साइन, इस तरह का एक साइन बना है और उसके आगे एक ये वर्टिकल लाइन खींची हुई है। तो ये जो चीज़ है इसको हम बोलते हैं कमांड लाइन, और ये जो हमारा ग्रेटर देन साइन है इसको हम बोलते हैं प्रॉम्प्ट। प्रॉम्प्ट का मतलब होता है कि इस प्रॉम्प्ट के आगे आप जो भी इस कमांड लाइन पे टाइप करेंगे वही यहाँ पे आर के अंदर एग्जीक्यूट होगा अगर वो सही कमांड है तो। तो सबसे पहले आपको इस तरह का एक R G U I window मिल जाएगा और इसके बाद में आप अगर उसमें से सहायता अगर लेना चाहेंगे आप अगर, तो आपको इसी R G U I window में देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन होगा हेल्प। आप जब यहाँ पे हेल्प में क्लिक, क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन दिखाई पड़ेंगे। Frequently asked question on R, मतलब F A Q on R, F A Q on R for Windows, manuals, R function, H T M L help, search help इत्यादि इत्यादि।
अब आप इसमें से आप क्लिक करिए और आप आगे बढ़ते जाइए, आपको जिन जिन टॉपिक की आवश्यकता होगी उस उस टॉपिक में आपको मिलते जाएंगे और आपका कार्य आगे बढ़ता जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ने के पहले हम आपको ज़रा ये ये करके भी दिखा दें कि आप जब इसको आर पे करने की कोशिश करोगे तो आपको कैसा दिखाई देगा। तो जैसे ही आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन से आप अगर जब भी आर के आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो आपको देखिए ऐसी विंडो खुल के आ जाएगी। लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पे इसका फ़ोन थोड़ा सा छोटा है, तो इसको हम देखिए यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं एडिट से। और यहाँ पे देखिए दिया हुआ है जी you I preferences. जब आप यहाँ पे आएंगे तो देखिए यहाँ पे साइज़ दिया हुआ है, हम इसका साइज़ 18 कर सकते हैं, फ़ोन साइज़ इसको हम जो टाइप किया उसको हम बोल्ड कर सकते हैं और इसी तरह हम इसका यहाँ पे बैकग्राउंड बदल सकते हैं, इत्यादि इत्यादि बहुत सारी चीज़ें हम कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पे अपने सिर्फ खाली काम भर की बात कर रहे हैं। और अब अगर आप पढ़ने की कोशिश करेंगे तो आपको देखिए ये ठीक ठीक समझ में आएगा। ये R version 4.1.2, copyright, platform इत्यादि इत्यादि, देखिए ये सब कुछ लिखा हुआ है, राइट। और ये देखिए ये आपका है, ये लाल रंग का कर्सर है, यहाँ पे प्रॉम्प्ट साइन है और इसके आगे ये आपका प्रॉम्प्ट ये कर्सर बना हुआ है। और ये जो लाइन है इसको हम बोलते हैं कमांड लाइन। यहाँ पे हम अपना जो भी कमांड को टाइप करते हैं और वो हमारे यहाँ पर एग्जीक्यूट होते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पे टाइप करें x equal to to, तो देखिए ये हमारा यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा, राइट। और इसी में आप अगर देखिए यहाँ पे आपको दिया हुआ है हेल्प, आप देखिए देखिए सबसे ऊपर जो भी अंतिम कॉलम में दिया हुआ है हेल्प, और यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको console, F A Q on R, F A Q on R on Windows, manuals, R functions, H T M L help, search help, बहुत कुछ दिखाई देगा। आप उसको यहाँ से आप अगर क्लिक करेंगे तो देखिए ये आपको जो भी उसकी साइट होती है वहाँ पर ले जाएगी। इसके अंदर देखिए बहुत सारा सब कुछ दिया हुआ है कि where can I find the latest version इत्यादि इत्यादि, राइट। तो अब ये आपकी इच्छा है कि आप इसमें से कितना डीप में जाना चाहते हैं और इसको आप कैसे पढ़ना चाहते हैं। ओके, अब हम अपनी स्लाइड पे वापस आते हैं और आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, अब और दूसरा ऑप्शन तो सहायता के लिए जैसा मैंने आपको बताया कि जो हमारे एक्सटर्नल सोर्सेज होते हैं, फॉर एग्जांपल उदाहरण के लिए आप W W W Google dot com पे चले जाएंगे, जो भी अपना आपका आर कमांड है, आर फंक्शन है, आप उसको वहाँ पे टाइप करोगे, आपको बहुत सारी बहुत सारे रिसोर्सेज मिल जाएंगे। आपको जहाँ से आपको ठीक लगे और जो सही हो आप वहाँ से सहायता ले सकते हैं। अब हम आते हैं एक और एस्पेक्ट के ऊपर। अब हमारे पास आर के अंदर सहायता लेने के लिए कई सारे ऑप्शंस हैं।
पहला ऑप्शन तो ये है, पहली कंडीशन ये है कि मुझे कोई एक फंक्शन या कमांड है जिसके बारे में आइडिया है, जिसके बारे में मुझे मालूम है, लेकिन मुझको ये नहीं पता है कि मैं उसको कैसे इस्तेमाल करूं और उसके बारे में कैसे आगे बढ़ना चाहिए। तो ऐसे उदाहरण के लिए हमारा एक फंक्शन होता है read dot table, R E A D dot T A B L E. और ये जो फंक्शन होता है ये मैं आपको अभी से बता दूं कि ये हम लोग जो टेबुलर डेटा होता है उसको रीड करने के लिए इस्तेमाल करते हैं और इसके बारे में हम जब समय आएगा तो हम आगे और भी विस्तार से बात करेंगे। लेकिन अभी तो हम खाली उदाहरण के लिए हम ये मानते हैं कि मुझको ये मालूम है कि ये जो कमांड है रीड डॉट टेबल, इसके इसके बारे में हमको समझना है कि इसको कैसे इस्तेमाल किया जाए। तो हम यहाँ पे सिर्फ खाली टाइप करेंगे क्वेश्चन मार्क, उसके आगे टाइप कर देंगे रीड डॉट टेबल और इसको हम अपने आर कंसोल पर हम इसको टाइप कर देंगे। और जैसे ही हम उसको एंटर करेंगे, देखिए मैंने यहाँ पे आपको ये करके दिखाया है, आर कंसोल में मैंने टाइप किया और जब मैंने एंटर किया तो ये कुछ हमको ऐसा देगा, starting S T T P D help server इत्यादि, और करने के बाद मेरे को ऐसा यहाँ पर विंडो एक मिल जाएगा। अब ये विंडो देखिए अभी शायद आपको ठीक से नहीं दिखाई पड़ रहा होगा साफ-साफ, लेकिन आप अगर इसी कमांड को अपने कंप्यूटर पर करेंगे तो आपको साफ-साफ दिखाई देगा और मैं आपको करके भी दिखाऊंगा, लेकिन मेरा उद्देश्य यहाँ पे कुछ और है। मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि इस फंक्शन को इस्तेमाल करने के लिए आपको जितनी ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए वो सब कुछ यहाँ पर उपस्थित है और आप उसको कैसे इस्तेमाल करेंगे ये आपको समझना है। तो देखिए जैसे इसने यहाँ पे दिया हुआ रीड डॉट टेबल, इसने बताया कि ये कमांड के बारे में, इसके बाद में उसने इसका दिया विवरण कि ये कैसे इस्तेमाल करती है, करना है, क्या करना है, reads a file in table format and creates a data frame from it इत्यादि इत्यादि। उसके बाद में इसने दिया है इसमें कि इसको कैसे यूज़ किया जाए, कैसे इस्तेमाल किया जाए, रीड डॉट टेबल, फिर लिया हुआ है फाइल, फिर लिया हुआ है हेडर, फिर लिया हुआ है सेप कोड इत्यादि इत्यादि करके बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। और उसके साथ में ही read dot C S V, read dot C S V two, read dot delim, read dot D delim two इत्यादि के भी कमांड दिए हुए हैं, जिनका काम टेबुलर डेटा को ही को ही रीड करने का होता, पढ़ने का होता है, लेकिन वो सी एस वी फाइल और डी लिमिटेड फाइल्स होती हैं। और उसके आगे आप इसके आर्ग्यूमेंट्स में अगर आएंगे तो आपको यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं। फॉर एग्जांपल कि आप अगर आर्ग्यूमेंट्स में देखेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे दिया हुआ है फ़ाइल के बारे में, ये फ़ाइल के, के बारे में पूरा पूरा विवरण यहाँ पे दिया हुआ है। हेडर फाइल में होता है, उसका दिया हुआ है कि ये लॉजिकल वैल्यू है, indicating whether the file contain the name of variable इत्यादि। उसी में जो फाइल में डेटा का सेपरेटर होता है, कोट होते हैं इत्यादि, इसके बारे में सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। तो अब अगर आप यहाँ से आरंभ करते हैं और ये सब पढ़ने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं, मुझे ये बताइए कौन सा ऐसा टॉपिक है जो उसमें नहीं दिया हुआ है।
जो आपको करना, आपको खाली इतना ही करना है कि आपको इसको एक बार पढ़ने की कोशिश करनी है बस। और जब तक आप, आप इसको खुद से नहीं पढ़ के समझेंगे ये आपको समझ में नहीं आएगा। लेकिन यही नियम तो हमारी किताब के साथ भी होता है, जब तक कि आप किताब को पढ़ने की कोशिश नहीं करेंगे आपको कहाँ से समझ में आएगी। अब हम देखिए यहाँ पे इसी कमांड को हम यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश करते हैं, क्वेश्चन मार्क, उसके आगे हम रीड डॉट टेबल, और देखिए हम यहाँ पे जैसे ही एंटर करेंगे ये हमारा कमांड एग्जीक्यूट हो जाएगा। और देखिए इसने आपको ये एक वही चीज़ खोल दी जो आपको मैंने स्क्रीनशॉट दिया है। अब मैं काम करता हूँ, इसका मैं फ़ोन साइज़ बढ़ा देता हूँ कि आपको समझ में आ जाए क्या लिखा हुआ है ये। आप देखेंगे ये इसने इसका दिया हुआ है description, usage, read dot table, read dot C S V इत्यादि इत्यादि। फिर आर्ग्यूमेंट्स के बारे में दिया हुआ है, फिर यहाँ पे हेडर के बारे में दिया हुआ है, सेपरेटर के बारे में दिया हुआ है, कोट इत्यादि। देखिए पूरा पूरा डिटेल दिया हुआ है। और साथ ही आप अगर देखेंगे इसके बारे में, इन फंक्शन के बारे में भी इन्होंने और भी डिटेल दिए हुए हैं। अगर कोई समझना चाहता है कि कहाँ से आए, कैसे आए और उनका क्या स्ट्रक्चर है, इसके साथ में उन्होंने रेफरेंस भी दिया हुआ है कि उन्होंने किस बुक्स से उन्होंने इस चीज़ को लिया हुआ है और ये उस इससे जो रेल संबंधित जो और भी फंक्शंस होते हैं उनके बारे में दिया हुआ है, उदाहरण दिए हुए हैं। आप एक बार करने की कोशिश करिए। अब आप ये बताइए, किसी छोटे से टॉपिक को समझने के लिए अगर आपको आर स्वयं इतनी ज़्यादा सहायता दे रहा है, उसके बाद में वो किसी को समझ में ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता। कंडीशन सिर्फ एक है कि आपको थोड़ा सा उसको बैठ करके समझना पड़ेगा क्या है। मैं यहाँ पे इसके बारे में डिटेल में बहुत नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि आ, ये हम अभी बाद में करेंगे और हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पे खाली इतना है, आपको ये बताना है कि किसी भी टॉपिक के ऊपर अगर हेल्प लेनी है तो कैसे लेनी है। एक चीज़ मैं उदाहरण के लिए आपको बता सकता हूँ जो आप आगे आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे भी, जब भी कोई ऐसा कमांड दिया होता है तो साथ में इसके जो शुरू आरंभ के दो तीन ऑप्शंस होते हैं वही सबसे ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी चीज़ें काम की नहीं हैं। आप जितनी ज़्यादा डेप्थ में प्रोग्रामिंग करना चाहते हैं, आप जितनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर को हैंडल करना चाहते हैं, ये सारे फंक्शंस आपकी सहायता करेंगे। अब हम एक दूसरी कंडीशन लेते हैं। हमें कुछ सहायता चाहिए कि आर सॉफ्टवेयर में जो हमारा न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं, डेटा है, इसको कैसे एंटर किया जाए।
तो उसके लिए मैंने एक अपना कीवर्ड ढूंढ लिया, डेटा इनपुट। ये बिल्कुल कीवर्ड ढूंढना वैसे ही होता है जैसे कि हम लोग सर्च इंजन में जा कर के टाइप करते हैं किसी भी टॉपिक के बारे में इंफॉर्मेशन लेने की। अब हम यहाँ पर टाइप करते हैं command help dot search, H E L P dot S E A R C H, और पैरेंथेसिस में, पैरेंथेसिस का मतलब ये जो ब्रैकेट होते हैं, इन ब्रैकेट्स के अंदर डबल कोट के अंदर हम टाइप कर देंगे डेटा इनपुट। ये जो डबल कोट का साइन होता है ये आपका कंप्यूटर का कीबोर्ड पे होता है। और जैसे ही हम इसको यहाँ पे टाइप करेंगे आर कंसोल में, कुछ यहाँ पे ऐसा होगा, लिख करके आएगा और हमको इसी तरह की यहाँ पे साइट मिल जाएगी। ये ये एक हमने स्क्रीनशॉट आपको दिया हुआ है। अब उसके अंदर बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शंस दिए होंगे, आप इन ऑप्शंस पे क्लिक कर लीजिए और क्लिक करने के बाद में आप उनको आगे अंदर एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे तो उम्मीद करते हैं कि आप सही जगह पे पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पर हम आप सबको थोड़ा सा आगाह करना चाहेंगे। जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे आपको ये डबल कोट्स यहाँ पे टाइप करने हैं। डबल कोट्स का सिंबल आप अगर देखेंगे आपके कीबोर्ड में होता है। अब कभी-कभी हम क्या करते हैं कि ये कमांड्स हैं, इनको इनको हम अपने कहीं और फाइल में, जैसे एम एस वर्ड है वहाँ पे टाइप कर लेते हैं और उसके बाद कॉपी करके हम उसको आर कंसोल में पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पर एक छोटी सी कभी-कभी मिस्टेक होती है, जहाँ पर आपको बहुत सावधान रहना पड़ेगा। आप ध्यान देखेंगे कि जब भी हम एम एस वर्ड में डबल कोट को टाइप करेंगे और जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे, हम ब्लैंक स्पेस दबाएंगे, ये सिंबल हमारा, ये चिन्ह हमारा कुछ ऐसे बन जाता है कि जो चीज़ ऐसे है ये हमारी कुछ ऐसे बन जाती, टेढ़ी हो जाती है। और इसके बाद में हम इसको अगर कॉपी पेस्ट करने की कोशिश करते हैं तो ये कमांड हमारा आर के अंदर काम नहीं करेगा और उसमें से हमारा काफ़ी समय बीत जाता है इस बात को खाली पता करने के लिए कि हमसे मिस्टेक कहाँ पे हो रही है, गलती कहाँ पर हो रही है। और इसी साथ में मैं आपको इसी और में बताना चाहूँगा कि अगर हमको कभी हमारा जो माइनस साइन होता है उसको हम टाइप करते हैं कीबोर्ड से एम एस वर्ड के अंदर, इसको भी अगर हम जैसी ब्लैंक स्पेस देकर के आगे बढ़ेंगे, ये साइन हमारा थोड़ा सा साइज़ में बढ़ जाता है। ये साइन दूर से तो देखने में माइनस साइन ही लगता है, लेकिन ये कुछ और होता है।
और जब भी हम इसको अगर आर कंसोल में कॉपी पेस्ट करने की कोशिश करते हैं तो बहुत बार ये हमको मिस्टेक देता है, गलतियाँ बताता है, लेकिन हम समझ नहीं पाते हैं कि कहाँ पर क्या गलती हो रही है। तो मैं आप सभी को ये सजेस्ट करूँगा कि इस तरह के सिंबल्स जो होते हैं उनको आप कोशिश करिए कि आर कंसोल में खुद से अपने हाथ से टाइप करिए, जैसे डबल कोट है, माइनस साइन है, और अगर आपने कॉपी पेस्ट किया है और अगर कोई गलती हो रही है तो उसको एक बार ध्यान से देख लीजिए कि कहीं यही वाली गलती तो नहीं हो रही है। और ऐसा अगर हो रहा है तो जहाँ पे आपने कॉपी करके पेस्ट किया है वहाँ पे डबल कोट्स को या जो माइनस साइन को इनको आप फिर से वहाँ पे टाइप कर दिए, लेकिन कंसोल के अंदर, राइट। तो अब हम आपको देखिए ज़रा सा यहाँ पे करके दिखाते हैं आर कंसोल में कि इसको, इस कमांड को अगर हम एग्जीक्यूट करते हैं तो वहाँ पे कैसा आएगा। तो हम यहाँ पे देखिए टाइप करते हैं। अब हम एक काम करते हैं, इस स्क्रीन को अगर मुझे क्लीन करना है, बहुत कुछ लिखा हुआ है, इसके लिए हम दबा सकते हैं कंट्रोल और एल। तो कंट्रोल और एल हमको एक साथ दबाना होता है और इसके बाद हमारा स्क्रीन साफ हो जाएगा। अब हम यहाँ पे देखिए करते हैं हेल्प डॉट सर्च और यहाँ पे हमने किया डेटा इनपुट। अब हम देखिए यहाँ पर एंटर करते हैं। एंटर करते ही ये हमारा इस तरह का साइट खुल जाएगा ब्राउज़र पे। अब हम यहाँ पे अब हम क्लिक करेंगे तो देखिए रीड डॉट यू टेबल पे तो आपको देखिए इसी तरह का वही वाली फाइल, वही वाला साइट फिर से खुल के आ जाएगा जो अभी मैंने आपको दिखाया था। और अगर आप रीड डॉट डी I F पे करेंगे तो आपको देखिए डेटा इनपुट फ्रॉम स्प्रेडशीट, इसके बारे में ये आपको बताना शुरू कर देगा। और आप अगर पढ़ने की कोशिश करिए तो आपको ये बहुत सारे डिटेल, बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको दे देगा ये। तो इस तरीके से हम अगर हम हमारे पास कोई कीवर्ड्स भी हैं जिनके बारे में उसको पूरा पूरा नहीं पता है, उसके बारे में में भी हम आर में सहायता ले सकते हैं। अब अगर इन जनरल हमको अगर अपने आर सॉफ्टवेयर में सहायता लेनी है तो एक हमारे पास ऑप्शन होता है, उस पर हम खाली कर सकते हैं हेल्प और पेरेंथेसिस लिख दें, मतलब ओपन ब्रैकेट और क्लोज ब्रैकेट, या हम कर सकते हैं हेल्प डॉट स्टार्ट और ये पेरेंथेसिस, मतलब ओपन और क्लोज पेरेंथेसिस दोनों को टाइप कर दें। तो जैसे ही हम ये करेंगे तो हमारा इसी तरह का वेब ब्राउज़र देखिए शुरू हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट भी दिया हुआ है, आपको करके भी दिखाऊंगा। और इसी तरह का एक स्क्रीन खुल जाएगा। यहाँ पर आपके पास introduction to R, writing R extension, R data import इत्यादि करके पैकेजेस इत्यादि करके आपके बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। और ये आपकी इच्छा है और ये आपकी जो आप काम करना चाहते हैं वो उसके उद्देश्य पे पर डिपेंड करेगा कि और उसके अनुसार आप जगह जगह पे क्लिक करते जाएंगे तो उम्मीद करते हैं कि आप अपने सही गंतव्य स्थान पर पहुंच जाएंगे जहां से आपको सही इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब हम देखिए काम करते हैं, इसी चीज़ को ज़रा सा हम आपको यहाँ पे करके दिखाते हैं। Help डॉट स्टार्ट, देखिए मैं यहाँ पे करता हूँ help डॉट स्टार्ट। देखिए अब इसने देखिए ये पूरा पूरा उसी तरह की साइट खोल दी है, इसके अंदर सब कुछ दिया हुआ है आपको। Introduction to R, writing R extension पे आपने देखिए क्लिक किया तो ये पूरा पूरा वैसे किताब होती है उस तरह से खुल के आ गया। आपने आपने कह दिया लिस्ट एंड टेबल्स के बारे में, देखिए सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है और जितने अच्छे से दी हुई है ये सिर्फ खाली इसके बाद में आपकी चाहत और आपकी इच्छा पर निर्भर करता है कि आप कितना आगे जाना चाहते हैं, राइट। ओके, तो ये तो कुछ हमारे बेसिक मेथड्स हो गए, तरीके हो गए जहाँ से हम R software में help को ले सकते हैं। अब हम एक कुछ और एस्पेक्ट के बारे में बात करते हैं और ये भी हमारी help के बारे में ही है। जैसे आपने देखा है कि आपको अपने किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में जहाँ पे आपने टाइप करके रखा हुआ है या आपने कुछ नंबर्स टाइप करके रखे हुए हैं, वहाँ से आपको कोई नंबर या कुछ अगर वर्ड अगर एक ढूंढना है तो आप क्या फंक्शन यूज़ करते हैं, कंट्रोल एफ, फाइंड। तो उसी तरीके से R के अंदर भी होता है कि अगर हम मान लीजिए कोई एक फंक्शन को इस्तेमाल करना चाहते हैं, जो फंक्शन होते हैं हम उसके बारे में विस्तार से बाद में भी बात करेंगे। फंक्शन हमारे किसी पर्टिकुलर काम को करने के लिए होते हैं। अब और ये जो फंक्शंस हमारे कोई पैकेज के पार्ट होते हैं, कोई उनके हिस्से होते हैं ये, तो जब तक कि आप उस पैकेज को पहले लोड नहीं करेंगे आप उस फंक्शन को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो अब हमारी समस्या ये है कि मुझको ये वाला फंक्शन तो मालूम है कि हम इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन ये कौन से पैकेज में है इसके बारे में नहीं पता है। और जब तक कि पैकेज के बारे में नहीं पता है हम आगे कुछ काम नहीं कर सकते। तो ये कार्य को करने के लिए हमारे पास कमांड होता है फाइंड। हमारे पास दो कमांड है, फाइंड और अप्रोपस। हम उसके बारे में, दोनों के बारे में बात करेंगे। पहले हम फाइंड के बारे में बात करते हैं। ये जो फाइंड फंक्शन है ये हमको बताता है कि कोई फंक्शन किस पैकेज के अंदर है। जैसे उदाहरण के लिए एक हमारा फंक्शन है lowess, L O W E double S.
और ये मुझको नहीं समझ में आ रहा है कि ये किस पैकेज में है। तो मैंने क्या किया, मैंने टाइप किया आर कंसोल पे फाइंड और पैरेंथेसिस में टाइप कर दिया लोइस, और जैसे ही हम उसको एंटर करेंगे ये हमको कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन दे देगा, पैकेज और एस टी ए टी एस। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो लोइस कमांड है ये स्टैट्स पैकेज के अंदर है। अब हो सकता है कि ये पैकेज आपने अभी आपके कंप्यूटर पर आपने लोड किया है कि नहीं किया है, उस तरह का आप देख सकते हैं। पहले आपको स्टैट्स पैकेज को लोड करना होगा, उसके बाद आप लोइस कमांड को यूज़ करिए, आपका काम हो जाएगा। अब साथ ही आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ और मैं दिखाना चाहता हूँ, जैसे कि आप अगर इसी कार का स्क्रीनशॉट अगर देखने की कोशिश करिए, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वन। ये वन क्या चीज़ है? ये वन एक्चुअली में ये हमको, जैसे ये भी दिखा मैंने लिखा हुआ, ये एक्चुअली में क्या है, लाइन नंबर है, कि ये दिखा रहा है कि ये लाइन नंबर है वन और ये जो भी लिखा हुआ है ये हमारा पहली पोजीशन पर लिखा हुआ है। ये जो है इसका इस्तेमाल अभी हम आपको आगे दिखाएंगे, जहाँ पर हमारे पास जब एक से ज़्यादा ऐसी चीज़ें लिखी होती हैं तो इसको हम कैसे समझने की कोशिश करते हैं, राइट। दूसरा हमारा एक कमांड हमारा है अप्रोपस। ये कब इस्तेमाल होता है? मान लीजिए मुझे कोई कमांड या फंक्शन मालूम है लेकिन मुझको उसके बारे में अभी ध्यान में नहीं आ रहा है। अब मुझे जो ध्यान में इतना खाली आ रहा है कि उस कमांड या उस फंक्शन में कोई एक या दो अक्षर थे। अब अगर कोई मुझको उन अक्षरों से ढूंढ करके कितने भी संभव पैकेजेस या कमांड्स हमारे सामने लिख दे, तो उम्मीद करते हैं कि जब उनको हम देखने की कोशिश करेंगे तो हमको पहले वाली बातें याद आ जाएंगी और हम उसमें से पहचान पाएंगे कि हम किस फंक्शन या कमांड की बात कर रहे थे। इस तरह के कार्य करने के लिए हमारे पास कमांड होता है apropos, A P R O P O S. अब ऐसे उदाहरण के लिए मुझको ये याद है कि मैंने कुछ कमांड यूज़ किया था, उसके दो अक्षर थे एल एम। अब ये एल एम हमारे कौन से कमांड में कहाँ पे है मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है, बस इतना ही याद है कि उसमें एल एम उसके दो अक्षर थे। तो मैंने टाइप कर दिया अप्रोपस, पेरेंथेसिस के अंदर डबल कोट्स के अंदर मैंने टाइप कर दिया एल एम। अब इसका ज़रा आउटपुट आप देखिए कैसा आता है, ऐसी स्क्रीनशॉट बन करके आ जाएगी। अब देखिए यहाँ पे एल एम आ गया, एल एम, लेकिन ये एल एम कहाँ पे है? ये, ये हमारा कमांड है dot C O L M E A N S, column means. ऐसी देखिए आप यहाँ पर ये देखिए एल एम आ गया, तो ये हमारा कमांड क्या है, कॉन्फ इंट डॉट एल एम।
उसी तरीके से आप अगर यहाँ पे देखिए, ये भी हमारा एल एम आ गया, लेकिन ये कमांड हमारा क्या है, कालमान फोरकास्ट। उसी तरीके से आप अगर यहाँ पर देखिए, ये कुछ हमारा फंक्शन है, यहाँ भी हमारा एल एम आ गया, लेकिन ये हमारा है एन एल एम। तो इसने क्या किया, इस फंक्शन ने सारे सारे कमांड्स जहाँ पर भी हमारा एल एम आ सकता है साथ साथ, इसने मुझे उनकी लिस्ट दे दी। अब ये हमारी कैपेबिलिटी पर है कि इन सिंटैक्स को देख करके मुझको ये याद आ जाना चाहिए कि मैंने पहले किस कमांड को यूज़ किया था, किस कमांड को इस्तेमाल किया था और किस कमांड की हम की हम अपेक्षा कर रहे थे। अब यहाँ पर देखिए, आपको मैं इसी और दिखा दूँ। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वन, यहाँ पे लिखा हुआ फाइव। इसका मतलब क्या हुआ, ये देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो ये हम इसकी जो पोजीशन है, पहली पोजीशन, दूसरी पोजीशन, तीसरी पोजीशन, चौथी पोजीशन इसकी है। इसके बाद में जो पांचवी पोजीशन पे ये आया है C O N T R dot helmet, तो ये जो पाँच नंबर ये यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके बाद में छः है, सात है, आठवीं पोजीशन है, और फिर जो यहाँ पर लिखा हुआ है ये नाइन्थ पोजीशन पे है। फिर ये दस है, ग्यारह है, बारह है, और फिर हमारा ये जो लिखा हुआ है ये हमारा थर्टीन पोजीशन पे लिखा हुआ है। तो ये देखिए हमको दिखाता है कि ये जो संख्याएं हैं ये उस पॉइंट की जो हमारा पहला यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है उसकी आ, उसका क्या सीक्वेंस नंबर है उसको दिखा रहे हैं। ऑब्वियसली ये जो हमारी विंडो है जो मैंने यहाँ पर इतनी बड़ी विड्थ ली हुई है, हम इसको छोटा भी कर सकते हैं, और जब ये विड्थ हमारी छोटी हो जाएगी तो ये जो हमारे नंबर हैं ये भी आपस में बदल जाएंगे। ये आपको ध्यान में रखना है। अब हम आपको इन दोनों कमांड्स जो भी कमांड है उनको हम पहले आपको अपने R software में करके दिखाते हैं। तो देखिए पहले हम आपको फाइंड लोएस्ट की बात करते हैं। जैसे इसको हम अपनी स्क्रीन क्लियर कर दें, उसके लिए क्या दबाना है, कंट्रोल एल कर देते हैं फाइंड, और इसके बाद में पैरेंथेसिस में within double quotes L O W E double S, और देखिए इसने हमको दे दिया कि ये स्टैट्स पैकेज में है। ऐसे ही हमारा अगला कमांड क्या है, A P R O P O S, A P R O P O S और ब्रैकेट में within double quotes L M. देखिए अब देखिए इसने आपने चूंकि अपना फ़ोन साइज़ बढ़ा दिया है तो उसने एक रो में खाली दो ही चीज़ों को लिखा हुआ है, इसीलिए वन टू ये हुआ और थ्री देखिए यहाँ से हो गया, थ्री फोर यहाँ से हो गया। लेकिन ये देखिए आपको क्या दिखा रहा है, देखिए यहाँ पे है एल एम, यहाँ पर है एल एम, यहाँ पर है एल एम, यहाँ पर है एल एम, और इस तरह के जितनी भी चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं उनतीस चीज़ें, इसमें सभी में देखिए एल एम आया हुआ है।
अब आप देख सकते हैं कि यहाँ से आपको ये मालूम पड़ेगा कि आपके कंप्यूटर पर कौन-कौन से पैकेजेस फंक्शन अवेलेबल हैं, जहाँ पे एल एम आता है। अब उसको आप यहाँ से ढूंढ सकते हैं, राइट। अब देखिए यहाँ पे आपकी उनतीस रो हैं और जबकि आपने जो अपने स्क्रीनशॉट पे लिए हैं उसमें खाली पच्चीस रो हैं। तो इससे आपको कोई कन्फ्यूजन होना नहीं चाहिए क्योंकि बात तो एक ही कर रहा है वो। चलिए अब हम आगे की बात करते हैं। अब जब हमको अपने आर सॉफ्टवेयर में सहायता लेना आ गया, मुझको ये पता चल गया कि मैं अपना रास्ता आगे कैसे ढूंढ सकता हूँ। अब दूसरा सवाल आता है कि, कि जो टॉपिक मुझको समझ में आ गया, क्या कोई हमको उसके ऊपर उदाहरण भी दे सकता है? तो आर के अंदर ऐसी सुविधा है। आर के अंदर बहुत सारे कमांड्स के उन्होंने Examples क्रिएट कर दिए हैं और उनको देखने के लिए हमारा कमांड होता है example, E X A M P L E. और इसको लिखने का तरीका क्या है कि सपोज़ उदाहरण के लिए अगर मुझे पता है कि मुझको एल एम कमांड है, इसके बारे में उदाहरण चाहिए। जो एल एम कमांड होता है ये एक्चुअली में लीनियर मॉडल्स के बारे में होता है। हम लोग यहाँ पर शायद लीनियर मॉडल्स के बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन जिन लोगों को इसके बारे में पता है, अगर उनको कभी इसके बारे में इस्तेमाल करना है, या हमारे सामने भी बहुत सारे ऐसे फंक्शन हो सकते हैं जो हम यूज़ करना चाहते हैं, हम तो खाली उदाहरण के लिए यहाँ पे आपको एक कमांड लेकर के दिखा रहे हैं। तो इसका उदाहरण देखने के लिए हम यहाँ पे लिख देंगे example L M and then उसके बाद हम जब देखेंगे तो हमको उसमें से बहुत सारे कमांड्स जो उनके टेक्स्ट फॉर्मेट में होंगे, ग्राफिकल फॉर्मेट में होंगे, वो हमको दिखाई पड़ जाएंगे, राइट। अब हम इसको आपको पहले दिखाते हैं, फिर हम आपको आर कंसोल में करके दिखाएंगे। तो जैसे मैंने एग्जाम्पल एल एम लिखा, कुछ मेरे को देखिए इस तरह का स्क्रीनशॉट आ जाएगा। यहाँ पे देखिए इसको कैसे फार्मूला देना है, कैसे उसकी वैल्यूज़ आएंगी इत्यादि, ये सब दिया हुआ है। साथ में उनका जो भी ग्राफिकल आउटपुट है ये भी दिया हुआ है। और साथ ही इसमें से आप देखोगे कि इसमें बहुत सारे डिटेल और दिए हुए हैं जहाँ से आपको ये सब देख करके समझ में आ जाएगा। तो चलिए पहले हम एक बार ज़रा सा इस एग्जाम्पल को देखने की कोशिश करते हैं कि ये आपको कैसे दिखाई देगा। अब मैं आपको देखिए एक छोटा सा काम करके दिखाता हूँ। इसके अंदर आर के अंदर आपको अपनी ये जो विंडो है इसको भी आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो हम इस विंडो को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, वो इसलिए क्योंकि जो हमारी ग्राफिक की विंडो इसमें अलग होती है, तो अगर हम विंडो को छोटा कर लेंगे तो ग्राफिक की विंडो और टेक्स्ट की विंडो उसको दोनों एक साथ दिखाई पड़ जाएगी। और इस टेक्स्ट की विंडो को हम कंट्रोल एल दबा करके क्लीन कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे देखिए टाइप करते हैं एग्जाम्पल से एल एम।
अब देखिए क्या होगा। इसने सबसे पहले आप अगर यहाँ पे आएंगे तो इसने देखिए आपको बहुत सारे उदाहरण दी है कि it requires graphic इत्यादि इत्यादि, और इसने किस बुक से, किस किताब से कौन सा एग्जाम्पल लिया हुआ है, एनिटेटेड डॉब्स की किताब है, पेज नंबर नाइन से उन्होंने लिया हुआ है, इत्यादि इत्यादि सब कुछ दिया हुआ है। अब यहाँ पर वो कह रहा है, इसके बाद में ये कह रहा है कि क्लिक और hit enter for next page. देखिए जैसे मैंने इसको किया, जो भी लीनियर मॉडल से रिलेटेड हमारे भिन्न भिन्न तरीके के ग्राफिक्स होते हैं वो देखिए यहाँ पर आ गए। और यहाँ भी आप अगर आएंगे तो इन ग्राफिक्स को कैसे तैयार किया जाता है उसके बारे में सब कुछ विस्तार से लिखा हुआ है, राइट। अब हम इस ग्राफिक विंडो को क्लोज़ कर देते हैं और इस स्क्रीन को क्लियर कर देते हैं। लेकिन अब आपको ये देखिए समझ में आ गया कि अगर आप इसको पढ़ लेते हैं एक बार तो आपको समझ में ये सब कुछ आ जाना चाहिए बिना किसी दिक्कत के। तो इसी तरह से हमारे बहुत सारे फंक्शंस के उदाहरण यहाँ पे दिए हुए हैं और अब ये आपकी कैपेबिलिटी और आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है कि आप किन किन फंक्शंस के उदाहरण देखना चाहते हैं। अब जब हमको एक उदाहरण किताब में मिल जाता है तो हमारा दूसरा स्टेप होता है कि अगर कोई मुझको उनको ब्लैक बोर्ड पे करके दिखा दे, अर्थात हमको उस फंक्शन का Demonstration दे दे, तो उस तरीके के Demonstration को देखने के लिए हमारे पास यहाँ पर एक कमांड होता है डेमो, D E M O, और यहाँ पर इसमें से क्या ये होता है कि हम जब भी डेमो को हम जब करने की कोशिश करेंगे then ये हमको उस पर्टिकुलर कमांड का Demonstration दे देगा। उदाहरण के लिए हमारे पास एक कमांड होता है P E R S P persp. ये जो कमांड होता है ये हमारा थ्री डायमेंशनल सरफेस प्लॉट्स को क्रिएट करने के लिए होता है। तो हम जैसे यहाँ पे टाइप करेंगे demo P E P R S P, मुझे कुछ इस तरीके के स्क्रीनशॉट मिल जाएगा। यहाँ पे ये टेक्स्ट दिया हुआ है, ये इसका ग्राफिक दिया हुआ है और ये हमारा आगे बढ़ता जाएगा। तो चलिए हम आपको इसको आर कंसोल में करके दिखाते हैं तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो देखिए आर कंसोल में हम टाइप करते हैं demo P E R S P और जैसे ही इंटर करते हैं तो ये मुझसे कहता है टाइप रिटर्न टू स्टार्ट, और जैसे ही हम यहाँ पे एंटर करेंगे तो इसने मुझे देखिए यहाँ पे इसका जो भी टेक्स्ट के बारे में है ये उसने कुछ देना शुरू किया। और यहाँ पर हमारी यहाँ पे ये देखिए ग्राफिक विंडो आ गई जहाँ पे लिखा हुआ है क्लिक और hint hit enter for next page. तो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे देखिए ये मुझे ग्राफिक मिल गया और इसके साथ में ही इस ग्राफिक को तैयार करने के लिए क्या कमांड होनी चाहिए ये सब कुछ हमारे बाएं हाथ पर दिया हुआ है। और जैसे ही हम यहाँ पे अगला इंटर करते जाएंगे, हमारा ग्राफिक बदल बदलता जाएगा, हमारे बाएं हाथ पे उसको लिखने के कमांड हैं वो भी आते जाएंगे और जैसे जैसे हम आप आगे बढ़ते जाएंगे आप देखेंगे इसके अंदर कितने खूबसूरत और इंफॉर्मेटिव ग्राफिक्स बनाने की कैपेबिलिटी है और इसके लिए आपको कोई भी खर्च नहीं करना है। देखिए ये तो ये आपको ग्राफिक के बारे में बता रहा है, ये आपको उनके कमांड के बारे में बता रहा है। अब आपको क्या करना है, सिर्फ उनको पढ़ना ही तो है और ये तो आप कर ही सकते हैं। अब ऐसे ही हम आपको देखिए एक और एग्जाम्पल देते हैं Demonstration का कि यहाँ पे हमारे पास एक कमांड है graphic, G R A P H I C, ये हमारे डिफरेंट तरीके के ग्राफिक्स को को बनाने के बारे में बताता है। तो इसमें हम जब भी करेंगे तो देखिए बाएं हाथ पे ये हमारे सारे इसके टेक्स्ट आ गए, ये इसका साथ में ग्राफिक बन करके आता रहता है और आप इसको पढ़ने की कोशिश करेंगे तो आपको ग्राफिक के बारे में जो भी Demonstration देना है वो आपको ये देगा। चलिए हम आपको इसको आर कंसोल में करके दिखाते हैं। अब हम देखिए काम भी करते हैं। मैं यहाँ पे एक छोटी सी गलती करता हूँ, हमारी स्पेलिंग थी ग्राफिक्स, लेकिन मैं यहाँ पे ग्राफिक करता हूँ, देखिए क्या होता है। देखिए ये मुझे दे देगा कि मैंने कुछ गलती करी है और ये कह रहा है कि no demo found for the topic graphic. सही बात भी है क्योंकि इसमें स्पेलिंग हमारी थी डेमो के साथ में लिखना था ग्राफिक्स, तो मैंने गलत स्पेलिंग लिखी है। अब हमको इसको फिर से ठीक करना है। तो जैसा मैंने आपको आरंभ में बताया था कि हम अपने एरो की को आगे पीछे करके हम अपने कमांड को रिपीट कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे अपवर्ड एरो की को यूज़ किया, पहले वाला कमांड आ गया और यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया एस और ये मेरा हो गया ग्राफिक्स। और जैसे ही एंटर किया तो देखिए यहाँ पर इसने हमसे कहा कि type return to to start. जैसे मैंने किया बाएं हाथ पे हमारे इसका टेक्स्ट आ गया, दाएं हाथ पे ग्राफिक्स आते चले गए और जैसे जैसे हम क्लिक करते जाएंगे हमारे ग्राफिक्स बदलते जाएंगे और बाएं हाथ पे उनको उस तरह के ग्राफिक्स बनाने के क्या-क्या कमांड्स हैं ये भी आते जाएंगे। और इसके थ्रू आप देख सकते हैं कि बहुत ही भिन्न-भिन्न तरीके के इंफॉर्मेटिव ग्राफिक्स आर के अंदर तैयार किए जा सकते हैं। और आपको क्या करना है, आपको सिर्फ खाली इन कमांड्स को समझना है जिससे कि आप इन अच्छे-अच्छे खूबसूरत ग्राफिक्स को तैयार कर सकें। अब आप देखिए इस लेक्चर में हमने आपको help के बारे में बता दिया, Examples के बारे में बता दिया, Demonstration के बारे में बता दिया। तो अब मुझको ये मालूम है कि अगर मुझे किसी टॉपिक को समझना है तो किस तरीके से मुझे उसको समझने की कोशिश करनी है। तो आपसे हम आज ये रिक्वेस्ट करेंगे कि मैंने आपको जो जो कमांड्स बताए हैं आप थोड़ा सा ढूंढिए, कुछ और भी कमांड्स होंगे, आप उनके बारे में Examples, डेमो इत्यादि की प्रैक्टिस करने की कोशिश करिए और देखिए कि क्या ये कमांड्स काम करते हैं।
और कम से कम एक या दो कमांड्स के जो डिटेल्स हैं उनको ज़रूर पढ़ने की कोशिश करिएगा, सो that कि आपको ये पता चल जाए कि उसमें लिखा तो बहुत सारा है जो शायद उतना पढ़ने में अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन आपको ये तो मालूम होना चाहिए कि अगर मैं कल को कोई प्रोग्रामिंग कर रहा हूँ और अगर मुझसे कहीं पर मिस्टेक हो रही है तो हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, हमारी कौन सहायता करने आएगा। इसी विश्वास के साथ में कि आप इन चीज़ों को रिवाइज़ करेंगे, हम अगले लेक्चर में आपको फिर से कुछ और नए टॉपिक लेकर के आएंगे और उनको समझाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।